ये रहा आपके लिए question number 3 देखो इस question में थोड़ा सा different है अभी तक पढ़े जो जिसमें भरने वाला था यहाँ पे question खाली करने वाला है कोई बाद में कहेंगे कि जब खाली करने वाला नल होता है ना तो उसके आगे minus का डाटा लगा देते हैं मतलब वो minus कर रहा है पानी भार नहीं बलकी खाली कर रहा है तो A किसी टैंक को एक घंटे में खाली करता है और B उसी टैंक को तीस मिनट में खाली करता है अब यह पताओ एक है unit घंटा में और दूसरा है मिनट में क्या हम इस hour को convert करके 60 मिनट लिख दे तो A किसी टैंक को 60 मिनट में और B उसी टैंक को 30 मिनट में अब अगर इसका LCM निकाले तो आ जाएगा 60 से 1 टैंक और 30 से 2 बार अब आपसे पूछा कि दोनों मिलकर भारी हुई टंकी को कितने समय में खाली करेगी क्योंकि यहाँ पे दोनों खाली करने वाला है तो जाहिर सी बात है कि धीरे धीरे टंकी क्या होगा खाली होगा तो यह दोनों डाटा किस चीज में है माइनस में अब बताओ एक नल अगर एक लिटर खाली करता है और दूसरा नल दो लिटर खाली करता है तो दोनों मिलके कितना खाली कर देगा तो दोनों मिलके अगर भेज़ दिए तो 3 लिटर खाली करेगा तो साथ लीटर खाली करने में टाइम कितना लगेगा तो 20 मिनल एक छोटा सा चीज आप यहाँ पे माइनस तरी लिखे हैं लेकिन यहाँ पे माइनस तरी क्यों नहीं लिखे तो टाइम हमेशा प्लस में होगा और इस हिसाब से ये टाइम दिखा रहा है 20 मिनट का हो गया जेफिनिस